अबिजो यहां पे दिन पर आफनोलरण चल रहा था तोलगाबाद मार्ज के लिए हो इन लोग निकल रह थे हमारे तुमाम किद्रे कमेठी और तुमाम साथ संगत औ जो लोग आय वे थे वो लेकर के महा तुगलकाबाद में ही माज निकल रहा था बीच में ही लिली पुलिस द्वारा रोक दिया गया है और यहीं पे पुजा संपन हुई है बेरिकेट के उपर ही जंतरमंतर के उपर अगली गोशना यह हुई है कि 10 अक्तुबर को जिस दिन मंदिट आया गया था उसके दो महापूरे हो जाएंगे उसी दिन दुगलकाबाद में जाकर पुरे देश के कोने कोने से संत महाराज और पुरी संगत संशमनी गुर्ववदाजी के नहीं आई तुगलकाबाद पहुच करके अर्दास करेंगे पूचा करेंगे बड़ी बारी संख्या में लोग 10 अक्तुबर को तुगलकाबाद पहुचेंगे पूचा अर्दास के लिए अगर श्याने बच्चे जो ग्रोकार रहें वो कब तक रिया हो जाएंगे? देखे इसमें कोट की प्रक्रिया चल रही है, इसमें केंद्रे कमेटी ने फैसला किया, अब हमारे संता सुन्देव माराजी ने जो केंद्रे कमेटी के हैड है, उन्होंने गोशना किये कि अब आज जो आंद्रे कमेटी के पाद हमें परमुक्ता से बच्चों की रहे के उपर ही ध्यान देना है, और सरकार के अंदर जाकर के अपनी बात को रखना है, और कूट के अंदर भी जोड़दार तरीके सी पहरवी करनी है, सर, दस तारीक के जो क्रोग्राम है, वो तुलगाबाद मंदिर के उपर है, तो यह च्याने बच्चे अबी जो गिरफ्तार हुए, तो वो कब तक यहां मतलब हो जाएंगे? देखे, यह कोट की प्रक्रिया है, मैंने भी आपको रिपेट कर दे रहा हूँ, कि इसमें पूरी कोशिश की जाएगी, और इसमें बच्चों को बेल आउट कराने के लिए पूरे प्रयास के जाएगे, केद्री के पेट्री के ओर से, सुब्देव महाराज जी ने भी यहां दो दा ठार के बाद में, दलितों ने जितने भी आंदोन की है, वो यहां तो जेलों में पड़े हैं, वो उनको पानूनी तोर पर उनको निसाना बढ़ा जा रहा है, क्या लगता है, यह कहिना करें दलितों को दबाने की कोशिस है, देखे, इसमें पीछे एक साजिस है, सु ने कितनी कांड हो, अगर हमारे लोग उसके विरोध में महाधना पर्दशन के लिए निकलते हैं, तो उस आंदोनन को हिंसक बनाने का प्रयास सरकार की तरफ से होता है, इसके अलावा जो कानूनी पचड़ी में खसा दिये गए हैं, बहुत सब्सक्राइब हजारों, हजारो माधियम से हिंसा का बल ले करके, हिंसा का सहरा ले करके हमारे लोगों को, हमारे परतिनिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द च्छान में लोग गरफ्तार हैं उसमें बता गया कि दो सरकारी जोब करते हैं हो गरफ्तार हे एक जो h Parlilek और कोई पड़ाइ कर रहा है जिन्दी कैसे सफ़ा किसी सरकारी जोब के लिए तो कही न कभी हो गई है उन पे एक आंदोना का धपा लग गया है क्या हो सकस्थ हो पाएंगे इस तरह के इसमें हमारी सिरकार से मांग है कि हमारे सारे निर्दोस बच्चों को जो किस अगस्त को यहां अंदोना में शामिल हुए थे संशमर्णी गुरफदार जी के मान समान को बचाने के लिए तुगलगाबाद के मंदिर को बचाने के लिए यहां अंदोना में शामिल हुए थे उन निर्दोस बच्चों को बिना शर्त रिया किया जाए और सारे मुकद में वापस लिए जाए इस बात में हम जोड़ दे रहे सर एक महिना हो चुका है तुगलगाबाद वाले अंदोना को इसमें स्क्राइल लगता है अभी तक कोई जमान की इसमें पिरक्रिया हमें लगता है सकरात्मक सुरू नहीं हो पाई है अभी कोई गुंजा इस नहीं देख रही है कि आसा नहीं जो जो बहुजन समाज के वकील है या जो भावन हमारे सांदोरन से रख्टें गुरु भक्त हैं उन सबके पूरे प्रियास लगे वे हैं कि बच्चों की रियाही जल्दी से जल्दी हो यह नहीं कहा जा सकता है कि उनकी दरफ से प्रियास नहीं हो रहें इमानदारी से प्रियास नहीं हो रहें जो भी इसमे सरकार है। मोधी सरकार है योगी अन्य स्टेट में बिंगा सारी सरकार चल रही है। वो द्राम द्रायिया को बाताबोर्तफ मलड़िए त Cong Verb Shield- कमारीदाश मंदिर वहां लाइस के संमाज को कहते है। यह किस Knox इंडरी वो ऐसारे मिला दीर के पूराना मंदर उसको किरा दिया जाता है तो सपोर्ट का तो मतलब ही नहीं है वह एक्चली क्या है उस बेश किमती जमीन को अपने भूमाभ्याओं के मांत्यम से कब्जे में लेने के लिए मंदर किराया गया है सीधे-सीधे यह जमीन को कब्जाने का मामला है वह बहुत यह ठीक नहीं है जमीन को लेकर या जो रवीजदास जी की विचार धारा है जो समाज सुधारत बताए गए हैं पूरे वर्ल में नंबर वन उन्होंने जातिवाज का भी विरोध किया समाज में उच्छीज का विरोध किया कहीं नहीं क्या नहीं लखता कि आपको जो मूदी के टाकत हैं वहां वशार्डावा तोड़ने कोसिल सिगाई हैं मंदग्रा का यह एक साज़िस तो है मैंने आपको बताया और अमबेडकरी विचार धाला को दफनाने के लिए हमारे संतों महाबर्सों की विचारदारा को दफनाने के लिए ये सारे हथकंडे, मनुवादियों द्वारा और RSS की द्वारा, BDP की द्वारा, सरकार द्वारा के जा रहे है सर ये जो चुनाव आ रहे हैं करी राजियों में हर्याणा है, दिल्ली है, बाकि वो तो क्या ये मुद्दा बन सकता है चुनाव में दलितों की दिए पूरा मुद्दा बनेगा देखेगा आप ये मुद्दा बहुत विशाल बनेगा बहुत बड़ा मुद्दा बनेगा जैसंश्रीमण गुरुद्दार जी का मंदिरों ने ठाया हो या अभी 1718 की रात में कि दिल्ली हरियाना पहुंच करके इनके खलाप चुनाव पर चार करेंगे आकड़ी सवाल है सबसे जो चानव में लोग ग्रफतार है पिछले 21 अगस्त को उनमें चानव मेंसे जो 56 जो लोग है उनमें वह रियाना के तो यह जो यह जो 56 लोग हैं उनके परिवार है या ये हर्याना में चुनाव हैं अपनी ताकत दिखा पाएंगे कि हमारे साथ यह गुल्ब हुआ है देखें बाजिर समाज के लोग बड़ी संक्ख्या में हर सूपय में है हर्याना उससे अलग नहीं है अर्याना में भी बड़ी संख्या में सी पीसी अरसुम்झाती के लोग वावा साहब के मानने वाले हैं संशमंडी को रताजी कहने आई हैं तो वो चुपनहीं बैटने वाले हैं और इनका बाजा बजाके रहेंगा आने वाले चुनाव में देंव अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटम बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सबी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले